कि एलो इदार्तियों आज हम पढ़ने वाले क्लासिक्स विग्यान सब्जाइट का द्याय नमर से सजी विशेशता हैं आवास का अगला भाग जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ जली आवासों के बारे में तो देखो सबसे पहला जली आवास हैं समूंदर ये को रामतोरी ये कना और तक हमें यह सर designer लेने के लिए उनमें गिल क्लूम होते हैं डॉल्फीन अर वेल कि जैसे कुछ जंतों में गिंद नहीं होते में में लंबे समय तक भिना स्वास आज रhouse सकते हैं में अमे पर समल चित्रह बार स्वासनशीदों से जम बाहर निकालते हैं यहँं स्वासन वर्णी वाइु क्या आपने कभी दूर्धसन पर अत्वास अमुञरी जीव चल mijने डालते हैं कैसे इसार छिय an में चांधा है और देखो तालाब को निकाल दीजी इन पोदों की पतिया तने और जड़ों किस परकार हैं तो इन में से कुछ पोदों की प्रन्तु जलिये पोदों में जड़े आकार में बहुत चोटी होती हैं एवं इसनका मुख्य पोदे को तल हटी में जमाई रखना होता है इन पोदों का तना लंबा कोकला यहों मलका होता हैं, तथा जल की सतव पर वर्दिक करता हैं, जबकि पत्यां यहों फूल जल की सतव पर बलवन करते हैं, कुछ जलिये पोदे जल में पूर्ण रूपें डूबे रहते हैं, ऐसे पोदों के सभी भाग जल में वर्दिक करते है इनमें से कुछ पोदों के पतियां क्या संक्रियां पतले रिबिल की तरह होती हैं यह बैते जल में सरलता से मुर जाती हैं कुछ अन्य जल मगन पोदों में पतियां बहुत अधिक विभाजित होती हैं जिससे जल इनके बीच से बैता रहता हैं और पत्तियों को कोई छती भी नहीं होती है मैडग आम तोर पर तालाब में पाया जाने वाल एक जन्तु है यह तालाब की जल यह उस्तल दोनों पर रह सकता है इसके पेर जुपाद पच्छे पाद लंबे तता मजबूत होते हैं उन्हें चलांग लगाने आउसिकार पकरने में साहिता करते हैं इनके पच्छपाद में जाल युक्त पादा अंकूलियां होती हैं जो उन्हें तेरने में साहिता करती हैं हमने केवल कुछी जन्तु हैं पोद्धों की चर्चा की है कल्पना कीजिए कि यदि हम पर्षी के सभी चेत्रों में उपलब पोदों की पत्यों का एल्बम तियार करें तो उनमें कितनी विवित्ता होगी आप देखो हमारे आसपास के जीव किरियाग्लाब एक में हमने विविन परिवेज में पाई जाने वाली जन्तूं की सूची बनाई कल्पना कीजिए कि यदी हम जानना चाहें कि हमारी परची में सजीव के कौन से उदारन हैं आएए वन में पाई जाने वाले जन्तुों के विशे में सोचें वक्स, हारोई लता, वी सर्फी लता और चोटे बड़े जन्तु, पक्सी, सर्फ, केट, चटान, पत्थर, मिट्टी, जल, वायू सुकी पतिया, म्रग, जन्तु, सत्रक एंग, काई, मास वन में पाई जाने वाले विवीन वस्तुों के कुछ उदारे है, इनमें से कौन सजीव है, अपने चारों और पाई जाने वाले विवीन वस्तुों के विशे में सोचें तताओने, निर्जी वयाओं सजीव समूओं में बाठी, कुछ प्रकरणों में हमारे लिए यह आसान होगा हुदारनाथ हमारे घर की कुछ पुर्षी अत्वा मैज जैसी वस्तुएं सजीव है नहीं है पहली एडबर्ड लियर द्वारा रच्छे कंप्ले लेट नांसें का यह अच्छन पड़ रही थी पहली और बूजों को कविता बहुत मजीदार लगी क्योंकि वे जानते थे कि मैज और कुर्षी सजीव नहीं है अंतर यह न तो चल सकते हैं और न बोल सकते हैं हम जानते हैं कि कुर्षी मैज अत्वा एक सिक्का सजीव नहीं है इसी परकार हम जानते हैं कि हम सजीवित हैं और हमारी ही तरह संसार के सभी मनुशी तता अत्वा पगुत्र की बांती चल नहीं सकते दूसरी और एक कार्ड अत्वा बस चल सकती हैं फिर भी हम उन्हें निजीव कहते हैं पुदे हम जन्तु समय के साथ वर्दी करते हैं परन्तु कहीं बार ऐसी भी वर्तित होता है कि जैसे कि आकास में बादल अपने आकार में अच्छा उधारन हैं आप मैंसे ऐसे कौन से विसी लक्षन हैं जो आपको निजी वर्दों से अलग करते हैं अपनी नोट्बुक में ऐसे कुछ लक्षनों के नाम लिखिए अपनी बनाई सुची को जियान से देखिए रहों पता लगए कि कौन से लक्षन अन्य जन्तुआ जन्तों पर निरबर रहते हैं बोजन से वर्दी के लिए एंधर से अंदर ने वाले अनियत जय प्रक्रमों के लिए भी उर्जा किया सकता है क्या सभी सजी जीवों में वर्दी परिलक्सित होती है क्या चार वर्ष पुराना कुर्टा आपको अभी भी ठीव आता है इसे आप अब और नहीं पहन सकते क्या ऐसा नहीं है इन वर्षों में आप लंबे हो गई हैं आपको इसका आबास नहीं हो रहा है लेकिन आप में हर समय वर्दी हो रही है और कुछ वर्ष बाद आप वैस्क हो जाएंगी जन्तुओं के बच्चे भी वर्दीकर वयस्क हो जाते हो रहे हैं आपने अवस्य देखा होगा कि कुप्ते के पिल्दे वयस्क हो जाते हैं एक अंडे से स्पूटित होकर चुजा मुर्गी का बच्चा वर्दीकर के मुर्वी अत्वा मुर्गों में परिवर्थित हो जाता है पुद्दे भी वर्दी करते हैं अपने चारों और पाए जाने वाले विवीन परता के पुद्दों का अवलोकन कीजिए इन में से कुछ बहुत चोटे तखा नवजात हैं तो कुछ विक्सित हैं ये सभी वर्दी विवीन परिश्थितियों में हो सकते हैं कुछ दिनों बाद, कुछ सब्ता बाद पुद्दों को देखिए आप देखेंगे कि उनकी लंबाई में वर्दी हुई है वर्दी सभी सजीवों में होती हैं क्या आप सूचते हैं कि निर्जीव वस्तुवर्दी परतसित नहीं कर सकते हैं क्या सभी सजीव सवसन करते हैं क्या हम सवसन के बिना जीवित रह सकते हैं जब हम सवसन कर लेते हैं तो बहार की वायू शरीर के अंदर जाती हैं जब हम स्वांस छोडते हैं तो शरीर के अंदर की वायू बहार निकल जाती है स्वांस लेना स्वासन किरिया का ये गिश्या है स्वासन में अंदर ले गई वायू की आक्सिजन की कुछ मात्रा का उप्योग होता है इस किर्या किलाब में बनी कार्बन डायोकसाइड को हम स्वासन द्वारा बहार निश्कासित कर सकते हैं गाएं बेशकुता तता बिल्ली जैसे कुछ जन्तूओं में स्वासन किर्या मनुश्य की तरह ही होती है इन में से किसी भी जन्तू का विश्राम की अवस्ता में फ्रेक्शन कीजिए तता उसके उदर की गती का ध्यान दीजी यह मंद गती उनकी सांस लेने की किर्या को दर्शाती है स्वशन सभी सजीओं के लिया आवसक हैं गरहन किये गए बोजन से स्वशन के द्वारा ही हमारे शरीर को उर्जा मिलती है कुछ जन्तों में गैस आदान-करदान का तरीका भीन हो सकता है जो स्वशन का एक हिस्चा होता है उदारन के लिए केंचुआ तउचा द्वारा सांस लेता हैं। हमने बढ़ा हैं कि मचली के गिल होते हैं जिनकी साहिता से वह जल में विले वायू से ऑक्सिजन अफ्योग कर लेती हैं। क्या पोधों की स्वासन करते हैं। पोधों की स्वासन किरिया में गैसों का आधान पर प्सक्राइब ज्णन ऑप्तिती में पोधेबिव की कर वायू dying औक्साइड का उपियू बनाने की लिए करते हैं तता ऑक्सेजन छोड़ते हैं usoускり यहाill दिन और रात दुनों निरंतर चलती रहती है बोजन बनाने की पर ग्रिया में निश्कासित ऑक्सीजन की मातरा प्सक्र बहुत अधिक होती हैं क्या सभी सजी उद्धीपन के परती अनुगरिया करते हैं जब आप नंगे पैर टेहल रहे हो तता आपका पैर अचनक ही किसी कांटे तता नुकुली वस्तु पर पढ़ जाए तो आप किस प्रकार अनुगरिया करें जब आप अपने पेरिय वेंजन को आप पिर ये वेंजन तेज प्रकास एओं काटा उप्रोग किस्टितियों में आपके बाही वातावरन में होने बाले परिवर्तन के परती अनुगरिया करते हैं वातावरन में होने वाले इन परिवर्तनों को ओधीपन कहते हैं क्या दूसरे जंतों में भी ओधीपन के परत तेवरु परकास डालते हैं तो वे भाग खड़े होते हैं इसी परकार यदि रात्री में आप रशोई गर में बल पर्दित कर देते हैं तो कौकरद अचानक अपने चिपने कोई इस्तान में भाग जाते हैं क्या आप जंतों में उदीपन के पर्ति अनुकरिया के कुछ और उदारन देख सकते हैं क्या पोदे भी उदीपन के पर्ति अनुकरिया के धरसाते हैं कुछ पोदे में पुष्प केवल रात्री के समय ही खिलते हैं कुछ पोदों के पुष्प सूरियास के बाद बंद हो जात कि पास एक को गंबले को रखी और कुछ दिनों तक पोदे को नियमित जल देते रहे क्या यह पूदा खुले इस्तान पर रखे पोदे की तरह सीधा ऊपर की और वर्दी करता हैं जदि यह सीधा वर्दी नहीं करता तो ग्यात कीजिए यह किस्प और बुरा मुर्ता है आपके प्यूब करता है पोजन के बच्ची विया उश्यस वाग का क्या होता है वे अप्सिष्ट के रूप में शरीष से बार निकाल देते हैं विबिन प्रकमों जयव प्रकमों के पल्स रूप आपने हमारे सरीर में कुछ अप्सिष्ट परदात्पन होते हैं सजीवों द्वारा इ यह अप्सिष्ट परदात पुद्धे के कुछ विशेश वागों में संग्रेट किये जाते हैं जिससे पुद्धे को कोई हानी नहीं पहुंचती कुछ पोद्धों में अप्सिष्ट परदातों का निसकाल सन्य इस्त्राव के रूप में होता है उर्शर जन सजीवों का एक दूशा सामन ये लक्षन है क्या सभी सजीव प्रजनन करते हैं क्या आपने कभी कभूत रत्वा किसी वक्सी के नीर बोसने देखे हैं ये नीर में अंडे देते हैं कुछ अंडे इस्पूटित होते हैं तता उनसे चोटे-चोटे बच्चे बाहर निकल आते हैं जन्तु प् प्रजनन करते हैं जन्तु की तरह पुद्धों में भी प्रजनन के तरीके विंविन हैं बहुत से पुद्धे वीजो द्वरा प्रजनन करते हैं पुद्धे वीज उत्वादित करते हैं हम उन्हें अंकुरित करके नए पुद्धे उगा सकते हैं कुछ पुद्धे वीज के मितरूप से जल देजी आप कुछ तिनों के बाद क्या देखते हैं इसमब बनने के इंदराल में कुड़ी जाने वाली देखबाल की जानकारी प्राप्ती अध्याई पांच में आमने जंतुमें गति के विभिन तरीकों की चाचा की थी, वे एक इस्तान से दूस्तान तक जाते हैं तथा उनके शरीर में अन्य परकार की गति भी दिखाई देती है पोद्धों के विशे में क्या विचार हैं, क्या वे भी गति करते हैं, पोद्धे सामने ते भूमी में चकर रहते हैं, अन्तों वे एक इस्तान से दूसरे इस्तान तग नहीं जा सकते, वे जन्तु विभीन परकार जैसे जल, खनीज, एवा, संसलेशित, खादे परदाद, पो कुछ नेज़ी वस्तों को भी गति करते देख सकते हैं बस कार का अन्य कुछ वस्तों की गति सेकेश परकार भी नहीं है प्रकरती में विवित परकार थे जीव हैं लेकिन उन सभी में कुछ लक्षन एक समान होते हैं जिसकी हम तरपहले चर्चा कर चुके हैं मिर्ट्यों के लिए एक सामनी लक्षन है चकिसे जीव की मिर्ट्यों होती है इसलिए जीवकी फऺरजातियां हजारों वर्सों तक सभी स्थिति मेरा सकती हैं जबकि वे प्रजनन कर अपने समान्य संतान उत्मन कर रहें एक अकले जीव प्राजनन किये बिना भी मर सकता हैं परुंतु सजीव की प्रजाती तद्भी अस्तितु में रहती है जब उसके सदिश्यों में प्राजनन होता देता है अमने देखा कि सभी सजीव वस्तूओं में कुछ विशिश लक्षन समान रूप से दिखाई देते हैं उन सभी को पोज лам लक्षन दिखाई देते हैं कार साइकल गड़ी एमों नदी का जल गति करते हैं आकास में चंद्रमां गति करता हैं हमारे देखते देखते एक बाधल के आकार में वर्दी हो जाती हैं क्या इन वस्तुवों को सजीव कहा जा सकता है हमेश्वयम से पर्षन करना होगा कि क्या इन में सजीवों के अन्य सभी लक्षन भी पाए जाते हैं सामने तर सजीवों में वे सभी लक्षन पाई जाते हैं जिनकी हमने चचा की हैं परन्तु निजी वस्तों में वे सभी लक्षन एक साथ दिखाई नहीं देते हैं क्या यह हमेशा सत्य हैं क्या हमें सभी सजीवों में वे सभी लक्षन जिनकी हमने चचा की हमेशा निच्चित हुआ कुछ लकसन कभी एक साथ दिखाय नहीं देतें उनमें से समातर कुछ लक्सन ही दिखाय देते हैं इस दिखाय को और अच्छी तरह परकार से समझने के लिए कि कि of इंजी दुकान में रख रहता है तथा इसमें कोई वर्दी नहीं होते हैं अन्य लक्षंप दिखाई नहीं दे़yi परंतों जब हम इनी aufid Beweg gezamen Bore Peakset है तो ahopoda बन जाता हिं क्या मिशन की आसकता भी थी अत्वा इनमें उस सजन वर्दी अत्वा प्राजनन हुआ था हमने देखा कि कुछ ऐसे भी उधारन है जब हम सरलता से नहीं कह सकते कि उनमें सजीव के सभी लक्षन दिखाई दे रही हैं जिससे उन्हें जीवित कहा जा सके फिर सजीव क्या है गेहों की बोरी में अपना हाँ डाले क्या आपको कुछ गर्मी का नभव होता है गेहों की बोरी में कुछ गर्मी उत्वन होती है यह गर्मी बीजों के सवसन के कारण उत्वन होती है हमने देखा कि वीजों में सोचन के किरिया उस समय भी चलती रहती है जबकि अन्य जेव प्रक्रम उतने सक्रिये नहीं होते संभाव तो अमारे परशन आफिर का जीवन है क्या का उतर देना इतना सरल नहीं होता परणतु अपने चारों और पाए जाने वाले जीवों की विवित्ता को देखकर अच्छाने की मुझ से निकल जाता है कि जेवन सुन्दर है आईए इस पार्ट का सारांस इस पार्ट से हमने क्या सिखा तो किसी इस्तान का परीविश जिसमें पोदे जन्तु आंव अनिया जीव रहते हैं उनका आवास कहलाता है विभीन परकार के पोदे यहं जन्तू एक ही आवास में एक साथ रह सकते हैं पोदोय और जीवों के विशिष लक्षन एंग सभाव जो उन्हें एक आवास विशिष में रहने के अनुकल बनाते हैं अनुकलन क्यालाता है आवास अने परकार के होते हैं परंतु सामने ते से इस तलिये जमीन तता जली आवास जल में वर्गिगत किया गया है विभीन आवासों में सजीओं की विविद्ध परजातियां पाई जाती है अगले वीडियो में इसके अभ्यास परशनों के साथ मिलेंगे तब तक के लिए दन्यवाद